Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम research aptitude से रिलेटेड वीडियो जो है डिस्कस करेंगे और इसके अंदर लगभग 20 से 25 क्वेश्चन जो है आपको कराए जाएंगे। तो ये एक प्रकार का रिवीजन वीडियो है और अगर आप एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो देखना चाहते हैं जिसमें इस टॉपिक को बारीकी से समझाया गया है तो आप उसे देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। तो चलिए रिवीजन वीडियो शुरू करते हैं और जो कोशिश करें आप ये लो ये कि अधिकतर क्वेश्चन जो है आपके सही हो इसमें, ठीक है। आंसर जो है आपको पहले गेस करना है, उसके बाद मैं जो है इसके आंसर्स आपको बताता चलूँगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन है कि अनुसंधान में विशाल न्यायदशा या सैंपल होने पर सर्वाधिक उपयुक्त विधि है। तो सबसे उपयुक्त विधि कौन सी होती है जब हमारे पास जो है अधिक सैंपल होते हैं तो? तो क्या होगा इसका आंसर? I hope कि आपने गेस कर लिया होगा, ठीक है। गेस करने से ये होगा कि आपको पता चलेगा कि आपको कितना research aptitude का टॉपिक जो है आपको कितना आता है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सर्वेक्षण विधि, ठीक है। सर्वेक्षण विधि जो है सबसे उपयुक्त होती है अगर विशाल न्यायदशा होती है तो, यानी कि अधिक अगर हमारे पास सैंपलिंग है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य है? ठीक है, मुख्य उद्देश्य पूछ रहा है। अब यहाँ इस क्वेश्चन में जो है हमेशा कंफ्यूजन रहती है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। इसका सही आंसर जो है वो होगा ऑप्शन नंबर सी। मुख्य उद्देश्य हमेशा ये होता है कि नवीन नियमों तथा सिद्धांतों का प्रतिपादन करना, ठीक है, नवीन नियमों तथा सिद्धांतों का प्रतिपादन करना। जबकि आप ये सब देखेंगे ना, सूचना को एकत्रित करना, निष्कर्ष का मूल्यांकन करना, ये तब ये सब तो अनुसंधान के चरण हो जाते हैं, ठीक है ना, स्टेप हो जाते हैं। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जब भी अनुसंधान किया जाता है तो उसका मुख्य उद्देश्य होता है नए नए नियमों को बनाना, ठीक है, और उनके बारे में जानना और सिद्धांत प्रतिपादित करना। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा 2011 की जनगणना में अनुसंधान की कौन सी विधि प्रयुक्त की गई थी? अब देखिए, ये क्वेश्चन पूछा गया था राजस्थान सेट में। जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं और जिन जिन एग्ज़ाम में रिसर्च के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन जो है मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। तो वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस आपको मिलते रहें। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, सर्वेक्षण विधि का इस्तेमाल किया गया था सन 2011 की जनगणना के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यादृच्छिकीकरण, ठीक है, एक उपाय है जो समाप्त करता है। क्या समाप्त करता है? तो इसका सही आंसर है मानवीय पक्षपात। ठीक है, मानवीय पक्षपात को जो है समाप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध की रूपरेखा की संतुति करने वाली समिति है, वो कौन सी समिति है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आरडीसी समिति या आरडीसी, ठीक है ना, या आरडी समिति भी कह सकते हैं हम इसे। चलिए कमेंट में आप मुझे बताइए ये आरडीसी का पूरा नाम क्या होता है, ये आपके लिए क्वेश्चन है, आरडीसी का पूरा नाम बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध कार्यों में आंकड़ों को इकट्ठा करने का सबसे उत्तम उपकरण है। ठीक है, सबसे उत्तम उपकरण कौन सा है? तो वो होता है परीक्षण करना। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, परीक्षण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रयोगात्मक, प्रयोगात्मक अनुसंधान की प्रमुख विशेषता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, समस्या नियंत्रण। ठीक है ना, प्रयोगात्मक अनुसंधान की जो प्रमुख विशेषता है वो होती है किसी विशेष समस्या को नियंत्रित करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक चर की सबसे अच्छी परिभाषा है। एक चर की सबसे अच्छी परिभाषा कौन सी है इनमें से? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पदार्थ, वस्तु अथवा प्राणी के कोई मापन योग्य गुण। ठीक है ना, पदार्थ, वस्तु अथवा प्राणी के कोई मापन योग्य गुण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध का मुख्य धैर्य क्या है? शोध का मुख्य धैर्य क्या है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, नए तथ्यों की खोज करना अथवा ज्ञात तथ्यों की नवीन व्याख्या करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गैर संभव्यता प्रतिदर्श है?
तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, साउद्देश्य। ठीक है, साउद्देश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान की वैधता में सुधार संभव है। अनुसंधान की वैधता में सुधार सुधार जो है संभव है कैसे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जनसंख्या का यथातथ्य प्रतिनिधि प्रतिदर्श लेकर तथा बाहरी घटकों का विलोपन कर, दोनों ही के द्वारा जो है अनुसंधान की वैधता में सुधार संभव किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अनुसंधानकर्ता किसी शहरी क्षेत्र में एक राजनीतिक दल विशेष संभावनाओं के अध्ययन हेतु इच्छुक है। इस अध्ययन हेतु किस उपकरण को वरीयता देनी चाहिए? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रश्नावली। ठीक है, प्रश्नावली को जो है वरीयता देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई शोधार्थी प्रभावी मिड डे मील हस्तक्षेप के आयोजन के लिए संभावित कारकों के प्रभाव का पता लगाना चाहता है तो अनुसंधान की कौन सी पद्धति इस अध्ययन के लिए सर्वोत्तम होगी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कार्योत्तर पद्धति। कार्योत्तर पद्धति। अब देखिए यूजीसी नेट जुलाई 2016 का क्वेश्चन है ये। ठीक है, एक बार मैं फिर से पढ़ देता हूँ कि यदि कोई शोधार्थी प्रभावी मिड डे मील हस्तक्षेप के आयोजन के लिए संभावित कारकों के प्रभाव का पता लगाना चाहता है तो अनुसंधान की कौन सी पद्धति इस अध्ययन के लिए सर्वोत्तम होगी? तो वो है कार्य उत्तर पद्धति, जो कि किसी कार्य के पश्चात अप, आ, मतलब उसका जांच पड़ताल से जुड़ी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी आरंभिक अनिवार्यता की अपेक्षा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुसंधान प्रश्न तैयार करना। अनुसंधान प्रश्न तैयार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध प्रबंध लिखने का प्रारूप वही होता है जो निम्नलिखित में होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शोध के लघु शोध प्रबंध में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणात्मक शोध के प्रतिमान में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता को महत्वपूर्ण माना जा सकता है? तो इसका सही आंसर है option number C. Option number C, प्रदत्तों के संग्रहण में इंद्रिय अनुभविक साक्ष्यों का निम्न से उच्च स्तर की ओर उन्मुखता। चलिए पचहत्तरवां क्वेश्चन जो है इसका आंसर आपको मुझे कमेंट में बताना है। आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ सकते हैं या चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ठीक है, 75 नंबर का क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं पूरा का पूरा क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, वीडियो को पॉज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध की गुणवत्ता किसके द्वारा जांची जाती है? शोध की गुणवत्ता किसके द्वारा जांची जाती है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, शोध की प्रासंगिकता के द्वारा। कितना रिलेवेंस है उस रिसर्च का, उस आधार पे जो है शोध की गुणवत्ता जांची जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? सही नहीं है, तो इसमें जो सही नहीं है वो है ऑप्शन नंबर बी, शोध हमेशा सुव्यवस्थित नहीं है। ठीक है, हालाँकि शोध जो होता है वो सुव्यवस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अच्छे शोधकर्ता के पास क्या होना चाहिए? एक अच्छे शोधकर्ता के पास क्या होना चाहिए? तो सही आंसर है एक अन्वेषण करने वाला मस्तिष्क। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतने ही। तो अब डिस्कस करेंगे कुछ क्वेश्चंस अगली वीडियो में। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.